हेलो दोस्तों, Drishti PCS यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मैं हूं गीतांजलि। आज हम स्टेट एटलस के एक नए एपिसोड के साथ हाजिर हुए हैं। आज का हमारा स्टेट एटलस का जो स्टेट होगा या राज्य होगा वह होगा बिहार, यानी आज का हमारा एपिसोड होगा state atlas bihar, यानी बिहार राज्य से पिछले एक हफ्ते की उन खास खबरों पर मानचित्र पर आधारित उन सवालों के साथ आज का हमारा एपिसोड होगा, जिस पर हम चर्चा करेंगे, जिनसे संबंधित तथ्य देखेंगे। तो आइए आज के एपिसोड की शुरुआत करते हैं और देखते हैं हमारे पिछले एपिसोड के अभ्यास प्रश्न को। प्रश्न था, बिहार राज्य का राजकीय चिन्ह है। इसके ऑप्शंस थे पीपल, गौरैया, Bodhivrikshy या बैल। तो इसका लगभग सभी बच्चों ने सही जवाब दिया था, यानी बिहार राज्य का राजकीय चिन्ह Bodhivrikshy है, यानी ऑप्शन सी इसका सही जवाब है। तो सबसे पहले देखेंगे बिहार राज्य के मैप को। यह है बिहार राज्य और बिहार राज्य का राजकीय चिन्ह क्या था? Bodhivrikshy, जो कि अपने दो तरफ से स्वास्तिक चिन्ह से घिरा हुआ है। Bodhivrikshy को भी हम एक इमेज के रूप में देखते हैं। यह है बिहार का राजकीय चिन्ह, जो अपने दो तरफ से स्वास्तिक चिन्हों से घिरा हुआ है और इसके नीचे यह एक ईंट नुमा संरचना है जिसमें उर्दू में यहाँ पर बिहार लिखा हुआ है और यह है Bodhivrikshy. आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि बिहार में Bodhivrikshy जिसकी संज्ञा दी गई है वह किस राज्य में स्थित है। तो यह है Bodhivrikshy, यानी इस सवाल के सही जवाब की बात करें तो ऑप्शन सी इसका सही जवाब होगा। बढ़ते हैं आज के एपिसोड की अगली खबर की तरफ। आज के एपिसोड की हमारी अगली खबर है, मुहर्रम में होगा झरनी लोक नृत्य का प्रदर्शन। इस वजह से यह खबर, यह लोक नृत्य चर्चा में है। प्रश्न है, कठघोड़वा, chhau, jhijhiya, झरनी आदि प्रकार हैं, यानी ये बिहार राज्य के किससे संबंधित हैं, किसके प्रकार हैं, आपको बताना है। ऑप्शंस है लोकगीत, लोक नृत्य, मछली या वनस्पति। तो इस सवाल की यदि सही जवाब की बात करें कि jhijhiya, झरनी, chhau या कठघोड़वा क्या है, तो ये बिहार में, पूरे बिहार में प्रचलित लोक नृत्य हैं, यानी यहाँ पर सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, लोक नृत्य। यहाँ पर यदि बात करें कठघोड़वा की, तो यह एक प्रकार का घोड़े के साथ किए जाने वाला नृत्य है जिसमें विभिन्न प्रकार की बांसों या लकड़ियों से बनी एक वस्त्र को का निर्माण किया जाता है जो घोड़ों को पहनाया जाता है और नर्तक इसमें अपने वाद्य यंत्र के साथ नृत्य करते हैं, यानी यहाँ पर इसे ही क्या कहा जाता है? कठघोड़वा। इसके बाद यदि chhau की बात करें, यह एक प्रकार की युद्ध शैली वाला लोक नृत्य है जिसमें दो प्रकार की भंगिमाएं होती हैं। ये दो प्रकार के रस मुख्य रूप से होते हैं, एक श्रृंगार और दूसरा वीर रस।
इन्हें युद्धकालीन स्थितियां प्रदर्शित करने के लिए आदि के लिए किया जाता है, जिसे chhau नृत्य कहा जाता है। jhijhiya नृत्य गोल गोल विभिन्न महिलाओं के द्वारा किए जाने वाला नृत्य है, आपस में करती हैं यहाँ पर। और यह कहाँ पर है? यह मिथिलांचल में फेमस है। इसके अलावा यदि झरने की बात करें तो झरनी बिहार में मुहर्रम में किया जाने वाला एक नृत्य है, जिसमें जो मुस्लिम नर्तक हैं वे शोक गीत गाते हुए इसे करते हैं। तो कब किया जाता है? मुहर्रम के, मुहर्रम में यह नृत्य किया जाता है झरनी। तो यही बात की हमने लोक नृत्यों के बारे में। ये सभी ये चारों लोक नृत्य हैं जो कहाँ पर फेमस है? बिहार राज्य में फेमस है। तो हमने बात की थी jhijhiya के बारे में जो मिथिलांचल में फेमस है, और बाकी लोक नृत्य बिहार में सभी स्थानों पर किए जाते हैं, जिन पर अभी हमने डिटेल में चर्चा की है। तो बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। हमारी अगली खबर है कोसी रेल ब्रिज पर जलस्तर बढ़ने के बाद अलर्ट रेल प्रशासन। यानी कोसी रेल ब्रिज पर जलस्तर बढ़ गया था, जिस वजह से उस रेलवे प्रशासन आसपास काफी अलर्ट हो गया था, क्योंकि जलस्तर बढ़ने से जो रेलवे लाइन थी वह बंद हो गई थी, इस वजह से यह चर्चा में आ गया है। प्रश्न है, कोसी नदी के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा से कथन सही है या है? सवाल पूछा गया है कोसी नदी के संदर्भ में हमारे कथन है। यदि सवाल के कथनों की बात करें तो यह नदी अपना मार्ग बदलने के लिए कुख्यात है, यह कथन बिल्कुल सही है कोसी नदी के बारे में। और दूसरा कथन है, इस नदी पर आने वाली अत्यधिक बाढ़ के कारण इसे बिहार का शोक कहा जाता है। यह कथन भी कोसी नदी के बारे में बिल्कुल सही है। यदि कोसी नदी पर अब हम चर्चा करें कि कोसी नदी बिहार में कहाँ पर पाई जाती है और कहाँ से आती है, तो यह है कोसी नदी का स्थान। आप देख पा रहे होंगे यह है Kosi River और यह नेपाल से होते हुए बिहार में प्रवेश करती है, आगे जाकर गंगा नदी में मिल जाती है। पहली बात तो कोसी नदी को नेपाल में सप्त कोसी के रूप में जाना जाता है और यह सात नदियों का समूह है जो नेपाल से बिहार में प्रवेश करती है। और कोसी नदी पर एक कोसी बैराज भी बनाया गया है जो नेपाल और बिहार के बीच में बनाया गया है, यह बॉर्डर पर। कोसी नदी जब बिहार में प्रवेश करती है तो यहाँ पर विभिन्न शाखाओं में बढ़ जाती है और विभिन्न शाखाओं में बंटने की वजह से ऐसा माना जाता है कि यह अपना स्थान बदल रही है और इसी वजह से इस इलाके में, बिहार के इस पूरे इलाके में बाढ़ ज़्यादा आती है। बाढ़ अधिक आने की वजह से इस नदी को बिहार का शोक कहते हैं। यानी उन दोनों कथनों पर हम चर्चा करें तो यहाँ पर दोनों ही कथन सही है कि पहले तो ये मार्ग बदलने के लिए विख्यात है या कुख्यात है और दूसरा इसमें आने वाली बाढ़ के कारण इसे बिहार का शोक कहा जाता है। तो यहाँ पर दोनों ही कथन सही है, यानी ऑप्शन सी यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा। एक और दो दोनों कथन यहाँ पर सही हैं। तो हमने चर्चा की कोसी नदी के बारे में। बढ़ते हैं आगे और देखते हैं कोसी नदी का एक और मैप। यह है कोसी नदी जो नेपाल से प्रवेश करती है और विभिन्न शाखाओं में यहाँ बदल जाती है और फिर आगे जाकर गंगा नदी में मिल जाती है।
बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। अगली खबर है, बिहार सरकार ने विभिन्न जिलों में डीजल अनुदान को छह सौ रुपये से बढ़ाकर सात सौ पचास रुपये प्रति एकड़ कर दिया है। तो यहाँ पर सवाल फ्रेम किया गया है बिहार राज्य के संदर्भ में। बिहार के इन जिलों को उत्तर से दक्षिण क्रम में व्यवस्थित करें। किस क्रम में बताना है? उत्तर से दक्षिण। आपके सामने ऑप्शंस है सहरसा, पूर्वी चंपारण, पटना, जमुई। पूर्वी चंपारण, सहरसा, पटना, जमुई, पटना, जमुई, पूर्वी चंपारण, सहरसा। और चौथा ऑप्शन है सहरसा, पटना, जमुई, पूर्वी चंपारण। तो ये हमारे सामने चार ऑप्शन है। इन चारों जिलों की अवस्थिति सबसे पहले हम मैप में देखेंगे। मैप में जब हम इन जिलों की अवस्थिति देखेंगे तो अपने आप हमें यह क्रम पता चल जाएगा कि उत्तर से दक्षिण आते हुए कौन सा जिला पहले पड़ रहा है और कौन सा जिला सबसे अंत में पड़ रहा है। तो उत्तर से दक्षिण क्रम देखने के लिए सबसे पहले इन चारों जिलों की हम मैप में अवस्थिति देखते हैं। सहरसा, पूर्वी चंपारण, पटना और जमुई। सबसे पहले बिहार मैप को देखेंगे तो यह है बिहार का मैप। हमने देखा चार मैप, उसमें चार जो जिले चर्चा में थे उसमें एक सहरसा है, एक पूर्वी चंपारण है, पटना है और चौथा जिला है जमुई। यदि इन चारों जिलों के क्रम की बात करें, क्योंकि पूछा गया है उत्तर से दक्षिण, यानी यह है उत्तर और यह है दक्षिण दिशा। उत्तर से दक्षिण आने के क्रम में सबसे पहले हम देखेंगे उत्तर में कौन सा जिला है, ईस्ट चंपारण। दूसरे नंबर पर है सहरसा, तीसरे नंबर पर है पटना और चौथे क्रम में है जमुई। यानी यदि हम ऑप्शंस में देखेंगे, यदि पहले नंबर पर जो भी हम देखेंगे ईस्ट चंपारण पहले स्थान पर है तो वह ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। दूसरे नंबर पर होना चाहिए सहरसा और तीसरे पर पटना, चौथे पर जमुई। यही क्रम हम देखेंगे, पूर्वी चंपारण, सहरसा, पटना और जमुई जिसे हम देखेंगे तो इसमें पूर्वी चंपारण पहला ऑप्शन जो भी होगा, यानी ऑप्शन बी, पूर्वी चंपारण, सहरसा, पटना और जमुई यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा। ऑप्शन बी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। उत्तर से दक्षिण के क्रम में ये चारों जिले, इनका क्रम सही था, ईस्ट चंपारण, सहरसा, पटना और जमुई। अब हम इन चारों जिलों की उनकी आपस में किन जिलों से बॉर्डर लग रही है इसके बारे में चर्चा करेंगे। यदि हम ईस्ट चंपारण को देखें तो इसकी बॉर्डर वेस्ट चंपारण, गोपालगंज, मुजफ्फरपुर, शिवहर और सीतामढ़ी से लगती है। ये था ईस्ट चंपारण के बारे में। यदि देखें सहरसा को तो सहरसा की बॉर्डर सुपौल, मधुबनी, दरभंगा, खगड़िया और मधेपुरा से लगती है। यह थी सहरसा। पटना के बारे में देखें तो यह वैशाली, समस्तीपुर, बेगूसराय, लखीसराय, नालंदा, जहानाबाद, अरवल, भोजपुर और सारण के साथ अपनी सीमा साझा करता है। वहीं जमुई, बांका, मुंगेर, लखीसराय, शेखपुरा और नवादा के साथ अपनी सीमा साझा करता है। ये चारों जिलों की अन्य जिलों से जो बॉर्डर है या सीमा जो लगती है, यह काफ़ी चर्चा में भी है और हो सकता है कि इस पर कोई सवाल फ्रेम किया जा सके कि कितने जिले इसके साथ सीमा साझा करते हैं या कौन-कौन से जिले इसके साथ सीमा साझा नहीं करते हैं, ऐसे सवाल भी बनाए जा सकते हैं। यानी इस सवाल के सही जवाब की बात करें तो ऑप्शन बी इसका सही जवाब होगा। इसके अलावा इन चारों ही जिलों को अन्य मैप में भी आप देख सकते हैं। यह है ईस्ट चंपारण, सहरसा, पटना और जमुई। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। हमारी अगली खबर है जनगणना, जातिगत जनगणना पर राज्य का नहीं केंद्र का अधिकार। तो अभी हाल ही में केंद्र सरकार ने कहा है कि जो जनगणना है, चाहे वह जातिगत हो या नॉर्मल जनगणना हो, उस पर अब केंद्र सरकार का ही अधिकार है। यानी राज्य यह तय नहीं करेगा कि वह जातिगत जनगणना करना चाहता है या कुछ करना चाहता है जनगणना के बारे में। तो इसी वजह से यह खबर चर्चा में है। प्रश्न फ्रेम किया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा से कथन सही है या है। आपके सामने कथन है, जनगणना 2011 के अनुसार कुल जनसंख्या की दृष्टि से बिहार देश का तीसरा सबसे बड़ा राज्य है। और दूसरा कथन है, वर्ष 2011 की जनगणना बिहार की चौदहवीं नियमित जनगणना है। यदि हम चर्चा करें भारत की या बिहार की जनगणना के बारे में, तो भारत की जनगणना के बारे में बात करें तो जनगणना 2011 के अनुसार भारत में टोटल पॉपुलेशन के मामले में बिहार तीसरे स्थान पर है। यह बिल्कुल सही जवाब है। यहाँ पर पहला कथन बिल्कुल सही हो जाएगा कि टोटल पॉपुलेशन के मामले में बिहार तीसरे स्थान पर है। और इसमें यदि पहले स्थान की बात करें तो उत्तर प्रदेश राज्य इसमें पहले स्थान पर है, वहीं महाराष्ट्र जनसंख्या के मामले में दूसरे स्थान पर है, तीसरे स्थान पर बिहार है और चौथे स्थान पर पश्चिम बंगाल है। यानी यहाँ पर बिहार तीसरे नंबर पर है, यह कथन बिल्कुल सही है। वहीं दूसरे कथन पर चर्चा करें, वर्ष 2011 की जनगणना बिहार की चौदहवीं नियमित जनगणना है। यह कथन भी बिल्कुल सही है क्योंकि बिहार में या पूरे भारत की बात करें यदि हम, तो बिहार की पहली नियमित जनगणना वर्ष 1881 में हुई थी। यानी वर्ष 2011 की जनगणना की बात करें तो यह बिहार की चौदहवीं नियमित जनगणना मानी जाती है। दोनों कथनों की बात करें तो दोनों ही कथन इस बारे में सही हैं, यानी ऑप्शन सी एक और दो दोनों यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा। वैसे बिहार की यदि पहली जनगणना पूछी जाती है तो वर्ष 1872 में बिहार में पहली बार जनगणना हुई थी, जो नियमित रूप से नहीं मानी जाती क्योंकि उसके बाद वर्ष इक्यासी के बाद जो भी जनगणना हुई है वह नियमित रूप से मानी जाती है, इसलिए नियमित रूप से यह चौदहवीं जनगणना है। कौन सी? वर्ष 2011 की। ये दोनों कथन हमने चर्चा में लिए। यदि देखें पूरे भारत में बिहार के बिहार के संदर्भ में यह जो कथन है वह सही है कि नहीं, इसके लिए हम मैप देखेंगे।
यहाँ पर सबसे डार्क जो निशान है या कलर है वह ये शो करता है कि जहाँ पर सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है, यानी यहाँ पर उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर होगा पॉपुलेशन के मामले में भारत में, वहीं दूसरे स्थान पर महाराष्ट्र और तीसरे स्थान पर बिहार होगा। यहाँ पर यानी पहला कथन सही है और दूसरा कथन अपने आप में सही है क्योंकि 1881 में पहली जनगणना या पहली नियमित जनगणना हुई थी, तो 2011 में बिहार की यह चौदहवीं नियमित जनगणना मानी जा सकती है या मानी जाती है, यानी दोनों कथन सही है, ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। अगली खबर है गोगाबिल झील में हर साल आते हैं करीब 300 प्रजातियों के प्रवासी पक्षी, इस वजह से गोगाबिल झील चर्चा में है। प्रश्न है, गोगाबिल पक्षी विहार के बारे में निम्नलिखित में से क्या सही है? आपके सामने दो कथन हैं। इसे राज्य का पहला बर्ड कंजर्वेशन रिजर्व घोषित किया गया था और दूसरा है यह बिहार की सबसे बड़ी आर्द्रभूमियों में से एक है। कूट है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक और ना ही दो। यदि बात करें गोगाबिल पक्षी अभ्यारण्य के बारे में तो सबसे पहले यह जानेंगे कि यह बिहार के किस जिले में है। तो गोगाबिल पक्षी अभ्यारण्य बिहार के कटिहार जिले में है। कहाँ पर है? कटिहार में। और दूसरा कथन है कि यह बिहार की सबसे बड़ी आर्द्रभूमियों में से है, तो यह बिल्कुल सही है कि बिहार की सबसे बड़ी आर्द्रभूमियों में शामिल है गोगाबिल पक्षी अभ्यारण्य या पक्षी विहार। पहले कथन की बात करें तो राज्य का पहला वर्ल्ड कंजर्वेशन रिजर्व इसे ही घोषित किया गया था, यानी गोगाबिल पक्षी अभ्यारण्य बिहार राज्य का पहला बर्ड कंजर्वेशन रिजर्व घोषित किया गया था और यह यहाँ की बड़ी आर्द्रभूमियों में शामिल है। यह दोनों कथन इसके बारे में सही है, यानी ऑप्शन सी एक और दो दोनों कथन यहाँ पर सही हो जाएंगे। यहाँ पर गोगाबिल पक्षी अभ्यारण्य के लिए सबसे पहले बिहार में इसकी अवस्थिति देखें तो यह बिहार का मैप है जिसमें यह कटिहार जिले में स्थित है। क्या नाम है? गोगाबिल पक्षी विहार, और यह कटिहार जिले में स्थित है। यह बिहार की आर्द्रभूमियों में सबसे बड़ी आर्द्रभूमियों में शामिल है। आर्द्रभूमि से तात्पर्य वह दलदली या पंख भूमि जहां पर सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है और जैव विविधता के संरक्षण के लिहाज से आर्द्रभूमियां सबसे महत्वपूर्ण मानी जाती हैं। यानी यहाँ पर कटिहार जिले में की बात करें तो यह बिल्कुल सही हो जाएगा और यहाँ पर ऑप्शन सी एकदम सही जवाब होगा। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। हमारी अगली खबर है बिहार से झारखंड और यूपी की यात्रा होगी आसान क्योंकि 27 नए रूटों पर अब बस चलाई जाएगी। इस वजह से बिहार यूपी इनकी जो बॉर्डर्स हैं ये क्षेत्र हैं चर्चा में है। प्रश्न है बिहार की सीमा से लगने वाले भारत के राज्यों की संख्या है। ऑप्शंस हैं तीन, चार, पाँच या छह। इसके लिए हम बिहार का मैप देखेंगे कि बिहार के मैप दरअसल किन किन राज्यों के साथ अपनी सीमा शो करता है। यह बिहार का मैप है, आप देख पा रहे होंगे। यह अपने उत्तर में नेपाल से घिरा हुआ है। यहाँ नेपाल भारत का राज्य नहीं है, एक दूसरा देश है। यदि सवाल पूछा गया है राज्यों के संदर्भ में तो राज्यों को देखेंगे तो सबसे पहले बिहार वेस्ट बंगाल के साथ अपनी सीमा साझा करता है, यहाँ झारखंड के साथ अपनी सीमा साझा करता है और यहाँ उत्तर प्रदेश के साथ अपनी सीमा साझा करता है। यानी बिहार तीन राज्यों के साथ अपनी सीमा साझा करता है।
तो इसके लिए यदि हम सही आंसर की बात करें तो ऑप्शन ए ही यहाँ पर सही हो जाएगा, यानी बिहार की सीमा लगने वाले भारत के अन्य राज्यों की जो संख्या है वह तीन है, जिसमें कौन कौन से शामिल हैं? झारखंड, वेस्ट बंगाल और उत्तर प्रदेश यानी यूपी। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। हमारी अगली खबर है कोसी और बलान नदी के पानी से घिरे कई गांव। अभी हाल ही में यहाँ पर जलस्तर बढ़ गया है तो गांव में यहाँ पर बाढ़ आ गई है, इस वजह से ये दोनों नदियां चर्चा में आ गई हैं या नदी चर्चा में है। प्रश्न है, बिहार में प्रवाहित होने वाली निम्न नदियों में से उत्तर की ओर प्रवाहित होने वाली कौन सी नदी है? उत्तर से तात्पर्य जो नीचे से ऊपर की ओर, उत्तर दिशा की ओर प्रवाहित हो रही है। हमारे ऑप्शन है बागमती, अजय, कोसी या गंडक। इसके लिए हम बिहार मैप में उस उन नदियों को देखेंगे जो उत्तर से दक्षिण की तरफ और दक्षिण से उत्तर की तरफ प्रवाहित हो रही हैं। पूछा क्या गया है? उत्तर की तरफ प्रवाहित होने वाली, यानी दक्षिण से उत्तर की तरफ। तो देखेंगे चारों नदियों की स्थिति को कि चारों नदियों में से कौन सी नदी है जो उत्तर की ओर प्रवाहित हो रही है। तो बागमती, अजय, कोसी और गंडक चार नदियां हैं। यह बिहार का मैप है जिसमें आप देखेंगे यह है कोसी नदी जो उत्तर से दक्षिण की ओर प्रवाहित हो रही है। यह है गंडक नदी, यह भी उत्तर से दक्षिण की ओर प्रवाहित हो रही है। बागमती नदी, यह भी उत्तर से दक्षिण की ओर प्रवाहित हो रही है। चौथी नदी हमने देखी थी हमारे ऑप्शंस में थी अजय, यह दक्षिण से उत्तर की ओर प्रवाहित हो रही है। यानी यहाँ पर यदि सही जवाब की बात करें हम तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही हो जाएगा। अजय बिहार में उत्तर की ओर प्रवाहित होने वाली नदियों में शामिल है। ऑप्शन बी यहाँ पर सही हो जाएगा। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। बीपीएससी पेपर लीक केस में भोजपुर जिले के एक बीडीओ सहित नौ आरोपियों को के खिलाफ चार्जशीट दर्ज की गई है। इस वजह से भोजपुर क्षेत्र चर्चा में है। प्रश्न है, भोजपुर बिहार के किस प्रमंडल या डिवीजन के अंतर्गत आता है? ऑप्शंस हैं सारण, पटना, मुंगेर, मगध। इसके लिए सबसे पहले हम भोजपुर की लोकेशन देखेंगे बिहार राज्य में, फिर देखेंगे कि वह किस प्रमंडल के या किस प्रमंडल के क्षेत्र के अंतर्गत आता है। बिहार राज्य का मैप देख रहे हैं, इसमें भोजपुर की अवस्थिति है यह। भोजपुर किसके किसके साथ अपनी सीमा साझा करता है? सारण, पटना, अरवल, रोहतास और बक्सर, इन पांच जिलों के साथ यह सीमा साझा करता है। दरअसल भोजपुर की अवस्थिति को देखें तो यह पटना संभाग के अंतर्गत आ रहा है या पटना डिवीजन के अंतर्गत आ रहा है, जो कि पटना डिवीजन के ही अन्य छह जिलों के अंतर्गत शामिल हो जाता है। इसके लिए हम बिहार का डिवीजन वाला मैप भी देख सकते हैं। यह है भोजपुर की अवस्थिति और यह कौन सा डिवीजन है? पटना। रेड वाले जितने भी जिले हैं वह पटना डिवीजन है। इसमें कौन कौन से जिले शामिल हैं? नालंदा, पटना, भोजपुर, बक्सर, कैमूर और रोहतास, ये सभी पटना डिवीजन के अंतर्गत आते हैं। यानी भोजपुर यहाँ पर पटना डिवीजन के अंतर्गत आएगा। यानी इस सवाल के सही जवाब की बात करें तो ऑप्शन बी पटना यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा। भोजपुर बिहार के पटना प्रमंडल के अंतर्गत आता है। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ।
हमारी अगली खबर है जो आपके लिए अभ्यास प्रश्न के रूप में है, यानी इसका जवाब आपको कमेंट सेक्शन में देना है। खबर है, बेगूसराय में अब नगर निगम की चुनाव प्रक्रिया की कवायद शुरू हो गई है, जल्दी ही यहाँ पर चुनाव की संभावना है। प्रश्न है, मुंगेर की सीमा निम्नलिखित में से किस जिले से नहीं लगती है? प्रश्न को ध्यान से पढ़िएगा, नहीं लगती है किस संदर्भ में पूछा गया है और किसकी सीमा? मुंगेर की। तो आपके सामने ऑप्शंस क्या है? बेगूसराय, खगड़िया, सहरसा या बांका। तो इस सवाल का जवाब कमेंट सेक्शन में देना ना भूलें, क्योंकि कमेंट सेक्शन में जब आप अपनी प्रतिक्रिया देते हैं तो यह हमें और बेहतर करने के लिए प्रेरित करती है। तो इस सवाल के जवाब के साथ आपको छोड़ जाते हैं, मिलते हैं बिहार स्टेट एटलस के एक नए एपिसोड के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, रिवीजन करते रहिए। शुक्रिया।
पीसीएस परीक्षाओं के लिए राज्यों के जिलों से जुड़ी हर जरूरी जानकारी के लिए टीम दृष्टि ने शुरू किया है नया कार्यक्रम जिला एक नजर में। यह कार्यक्रम हर मंगलवार, गुरुवार और शनिवार सुबह आठ बजे Drishti PCS चैनल पर प्रसारित होता है।